2022 में vedanta ग्रुप ने गुजरात गवर्नमेंट के साथ एक mou साइन किया था, जिसमें vedanta semiconductor फैब और display manufacturing फैसिलिटीज को देश में सेटअप करने के लिए ताइवानीज इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरर फॉक्सकॉन के साथ एक जॉइंट वेंचर भी बनाया था। एंड इस एम्बिशियस प्रोजेक्ट के लिए कंपनी का टोटल 20 बिलियन डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट करने का प्लान है। vedanta ग्रुप इंडिया के सबसे बड़े नेचुरल रिसोर्सेज कंपनीज में से एक है। अब हाल ही में vedanta electronics manufacturing value chain के साथ जुड़े हुए 20 Korean Companies के साथ mou साइन किया है, जो कि display manufacturing companies है। vedanta ऑफिशियल्स के अनुसार korea biz trade show 2023 event के दौरान 50 से भी ज्यादा Korean Companies vedanta के साथ पार्टनरशिप के लिए इंटरेस्ट दिखाया था, जिसमें से इलेक्ट्रॉनिक्स वैल्यू चेन के साथ जुड़े हुए 20 कंपनीज के साथ vedanta ने mou साइन किया है, क्योंकि कंपनी इंडिया में एक electronics manufacturing hub बनाने के ऊपर काम कर रहा है। एंड कंपनी ऑफिशियल्स का क्लेम है 150 से भी ज्यादा कंपनीज इस इलेक्ट्रॉनिक हब में जुड़ने वाला है। कंपनी के ये electronics hub पूरे तरीके से बनने के बाद देश में एक लाख से भी ज्यादा का direct and indirect jobs create होंगे, जिससे स्किल्ड वर्कर्स को नए अपॉर्चुनिटीज मिलेंगे। प्रपोज्ड हब बनने के बाद जॉब क्रिएट होने के साथ साथ नए टेक्नोलॉजीज और मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसेस भी देश के अंदर आने वाला है। हम सब जानते हैं कि display manufacturing में साउथ Korean Companies दुनिया में सबसे लीडिंग पोजीशंस में है। South Korea global display industry का एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट प्लेयर है, जिसके कारण उनकी एक्सपर्टीज और नॉलेज एंड vedanta के साथ एक पार्टनरशिप देश की इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर के लिए बहुत कारगर साबित हो सकता है। साथ ही फॉक्सकॉन जैसे electronics industry के लीडर के साथ vedanta का जॉइंट वेंचर इस प्रोजेक्ट का पोटेंशियल और भी ज्यादा बढ़ाने वाला है। इससे देश में न्यू अपॉर्चुनिटीज आएंगे और इंडिया के electronics manufacturing industry को मच नीडेड बूस्ट मिलेगा।